डाउटनट अगर श्टुडेंट्स कोई भी कोस्टन में फस गये हो तो कोस्टन को क्रॉप करो मात्र पांच सेकेंड में सोलीशन मिलेगा चाहे हो कोस्टन कोषण कोषण हो केमिश्टरी का कुस्टन हो मैठ का बाइलोगी का कोई कभी कोषण अगर नहीं बन रहे तो कोश्टन को क्रॉप करो मात्रबो पान सेकेंड में सोलीशन मिलेगा क्लास ना इन बहुत बड़ी अब्रेट निकल के आ रही है मगद भी सुध्याले बोध गया से M.U.K.S.A. स्टुडेंट जो सत्र दो हजार सत्र बीस के है पार्ट भी एब एसी बीकम का एक्जाम दे रहा है और उनका जो परिच्छा चल रहा है उसी में आठ तारीको आठ बारा दो हजार बीस को भी उनका एक्जाम था लेकिन आठ बारा दो हजार बीस का एक्जाम को अस्थागित कर दिया गया है और अब यह परिच्छा आपका बारा तारीको होगा कब होगा 12-12-2020 को होगा 8-12-2020 को जिनका भी एक्जाम था अस्थागित करके 12-12-2020 कर दिया गया है प्रथम पाली में जो आपका 8 तारीक एक्जाम था अब वो प्रथम पाली में 12 तारीक होगा वही 2nd पाली में 8-12-2020 का जो एक्जाम था वो 12-12-2020 को 2nd पाली में होगा क्या का एक्जाम आपका था जो अस्थागीत हुआ है तो देख सकते हैं यहां पर 8-12-2020 को ग्रूप A का पेपर 8 था ग्रूप A में क्या-क्या ओनर से आपका Physics, History, Economics, Electronics, Statistics, LSW, Rural Economics, Buddhist Study, Publication Administration and Music इसका एक्जाम वही आपका 2nd पाली में देख सकते हैं आपका एक्जाम था ग्रूप B का पेपर 8 ग्रूप B का Political Science, Mathematics, Sociology इसका जो पेपर 8 था एक्जाम अब आपका 12-12-2020 को होगा यहां पर देख सकते हैं और अफिस्यल सूचना जारी कर दिया गया है इसका कारण क्या है तो आपको बता दें किसान आंदोलन दिल्ली में चल रहा है और कल पूरे भारत में आपका किसानों के दोरा बंद किया गया है और इसी के चलते आपका एक्जाम को अस्थागित करके 8-12-2020 का एक्जाम को 12-12-2020 को लिया जाएगा मगर इनवर्सिटी से पल-पल की खबरे पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइन टेक केर वीडियो को लाइक सेर जरूर कीजिएगा